हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सभी लोगों का यहाँ पर झारखण्ड LIVE के यूट्यूब चैनल में आप सबका यहाँ पर स्वागत है। दोस्तों यहाँ पर आज JHARKHAND GK का क्लास नंबर ये 99 है, 99 नंबर क्लास है ये। और हम लोग यहाँ पर आज झारखंड की संस्कार एवं परंपरा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो है वो हम लोग यहाँ पर आज देखने वाले हैं। तो अगर आप झारखण्ड LIVE चैनल में अगर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए और साथ ही जो बेल आइकन बना हुआ है उसको प्रेस कर लीजिए, ताकि आगे का जो भी अपडेट्स आएगा, वीडियो आएगी, नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको यहाँ पर मिल जाया करेगी। तो चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लीजिए। और चलिए हम लोग यहाँ पर आज जो है झारखंड की संस्कार एवं परंपरा से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न देखते हैं। तो आज का यहाँ पर पहला प्रश्न है, तो यहाँ पर देखिए आज का पहला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन जो है यहाँ पर सत्य है। तो यहाँ पर इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। यह सभी जो है यहाँ पर कथन सत्य है। तो स्टेटमेंट जो दिया गया है वो चलिए हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं। तो पहला स्टेटमेंट जो यहाँ पर दिया गया है, पहला कथन जो है वो आदिवासी प्रकृति के पूजक होते हैं। तो ये बिल्कुल ही यहाँ पर सही कथन दिया गया है, आदिवासी जो है वो प्रकृति के पूजक होते हैं। अगला स्टेटमेंट जो है, अगला कथन जो है यहाँ पर देख लीजिए, इनके सामाजिक संस्कार प्रकृति से प्रेरित होते हैं। तो इनके जितने सारे सामाजिक संस्कार हैं वो प्रकृति से यहाँ पर प्रेरित होते हैं और कहीं ना कहीं प्रकृति से जुड़ा हुआ होता है। तो यह भी कथन जो है यहाँ पर आपका बिल्कुल सही है। अगला जो कथन दिया गया है यहाँ पर देख लीजिए, जनजातीय जीवन के आधारशिला उनकी परंपराएं हैं, और ये भी जो है यहाँ पर बिल्कुल सही है। जितनी सारी इनकी जो जीवन की पर, परंपराएं हैं वो यहाँ पर उनकी जो है वो जनजातीय जीवन की आधारशिला जो है वो उनकी क्या है, परंपराएं ही है, जो उनकी जो है वो जीवन यापन करने के लिए, उनके मूलभूत सुविधाएं के लिए यहाँ पर उनकी परंपराएं बहुत काम आती हैं। तो ये option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ये सभी जो होगा यहाँ पर option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, तो अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड का जनजातीय समाज कैसा है? पूरे झारखंड राज्य का जनजातीय समाज कैसा है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा, पितृसत्तात्मक है। कैसा है? पितृसत्तात्मक है। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। झारखंड का जनजातीय समाज जो है वो कैसा है? पितृसत्तात्मक है। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, जनजातीय परिवार में संतान किसका गोत्र पाता है? जनजातीय परिवार में जो संतान होते हैं तो उसका गोत्र जो होता है उसका वो किसका पाता है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा, पिता का पाता है। किसका? पिता का गोत्र पाता है जो भी यहाँ पर संतान होते हैं। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ठीक है, पिता जो है वो उनका गोत्र होता है जो भी उनके संतान होते हैं। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, शादी के बाद लड़की किसका गोत्र अपनाती है? शादी के बाद लड़की जो है वो किसका गोत्र अपनाती है?
तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। पति का जो भी गोत्र होता है उसे लड़की अपना लेती है विवाह के बाद, शादी के बाद। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। तो लड़की शादी विवाह के बाद जो है यहाँ पर शादी या विवाह के बाद लड़की जो है यहाँ पर पति का गोत्र अपनाती है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, उरांव के उरांवों के धन का अधिकारी कौन होता है? उरांव जनजाति में धन का अधिकारी कौन होता है? मतलब उसकी जो मालिकाना हक होती है धन की, वो किसकी होती है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। ए एवं बी दोनों ही, पुरुष और स्त्री दोनों को यहाँ पर धन का जो है वो अधिकारी होते हैं। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, अगला प्रश्न है यहाँ पर, हो जनजाति में परिवार किस आधार पर परिवार बनते हैं? हो जनजाति में परिवार जो है वो किस आधार पर परिवार बनते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा। किल्ली के आधार पर जो है वो हो जनजाति में परिवार जो है वो परिवार बनते हैं। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा, किल्ली के आधार पर। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, किस पेय का अधिक उपयोग जनजाति लोग करते हैं? किस पेय का अधिक उपयोग जनजाति के लोग करते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा, हड़िया का। किसका? हड़िया का सेवन जो है वो जनजाति के लोग बहुत ज़्यादा करते हैं। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। हड़िया का यहाँ पर पेय जो है वो एक पे, पे, पेय पदार्थ है जिससे कि नशा इससे होती है। तो हड़िया जो है यहाँ पर जनजाति में पेय के रूप में सबसे अधिक उपयोग किया जाता है। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, संथाल दीक्षा समारोह को किस नाम से पुकारते हैं? संथाल दीक्षा समारोह को यहाँ पर किस नाम से पुकारते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर देख लीजिए, इसका सही आंसर जो है ए इज राइट आंसर यहाँ पर हो जाएगा। चोचो छठियार, क्या कहा जाता है उसको? चोचो छठियार कहा जाता है। संथाल दीक्षा समारोह को जो है वो जनजाति के संथाल जो है दीक्षा समारोह को किस नाम से पुकारते हैं? तो छठियार, चोचो छठियार से नाम से पुकारते हैं। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा, Chocho Chhatiyar is right answer यहाँ पर। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, झारखंड की सभी जनजातियों में किस सामाजिक व्यवस्था की उपस्थिति है? झारखंड की सभी जनजातियों में किस सामाजिक व्यवस्था की उप जो उपस्थिति है, सभी जो जनजाति हैं उसमें पाए जाते हैं। तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। गोत्र की उपस्थिति जो है यहाँ पर झारखंड की सभी जनजातियों में है। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। तो झारखंड की सभी जनजातियों में किस सामाजिक सम, सामाजिक व्यवस्था में किसकी उपस्थिति है? तो गोत्र की यहाँ पर उपस्थिति है झारखंड की सभी जनजातियों में। तो option number C is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, संथालों के जन्म संस्कार के संबंध में कौन सा कथन यहाँ पर जो दिया गया है वो सत्य है? संथाल जनजाति के जन्म के संस्कार के संबंध में कौन सा कथन जो है यहाँ पर दिया गया है वो सत्य है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर देख लीजिए and D is right answer यहाँ पर हो जाएगा, यह सभी जो है सत्य है। तो चलिए हम लोग यहाँ पर कथन जो दिए गए हैं उसको देख लेते हैं कि यहाँ पर जो है वो कौन कौन सी बातें यहाँ पर सत्य है। तो प्रसव के पहले यहाँ पर, ठीक है, नौ माह के गर्भावस्था में स्वाद भक्षण कराया जाता है। तो जो यहाँ पर प्रसव से पहले जो है यहाँ पर नौ माह के जो बच्चे होते हैं उनको गर्भावस्था में ही स्वाद भक्षण कराया जाता है। तो ये यहाँ पर बिल्कुल संथाल जनजाति में जो है यहाँ पर जन्म संस्कार के संबंध में कथन सत्य है। अगला कथन जो दिया गया है वो देख लीजिए यहाँ पर, जन्म के समय शिशु शिशु का नाल जो है वो तीर के नुकीले धारों से काटा जाता है। जन्म के समय जो है यहाँ पर शिशु का नाल तीर के नुकीले धारों से जो है वो काटा जाता है संथाल जनजाति में। तो ये भी जो है यहाँ पर कथन बिल्कुल सही है। चलिए अगला कथन जो है वो देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर। जन्म के बाद जो है वो छठियार मनाई जाती है। जन्म के बाद क्या है जो है छठियार मनाई जाती है, जब उसका छः दिन हो जाता है जब बच्चे का, तो यहाँ पर छठियार मनाई जाती है। ठीक है, तो option number D is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, मुंडा जनजाति में विवाह की बात किसके द्वारा तय होती है? मुंडा जनजाति में विवाह की बात किसके द्वारा तय होती है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा, चीरी ओरिका के द्वारा तय होती है। किसके द्वारा? चीरी ओरिका के द्वारा यहाँ पर मुंडा जनजाति में विवाह की जो है वो बात तय तय होती है। तो option number B is right answer यहाँ पर हो जाएगा, चीरी ओरिका द्वारा यहाँ पर मुंडा जनजाति में विवाह की बात तय होती है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, अगला प्रश्न है यहाँ पर, जनजातियों में धार्मिक आस्था का आधार क्या है? जनजाति में यहाँ पर जो है वो धार्मिक आस्था का आधार क्या है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा, बोंगा। क्या है? बोंगा जो है यहाँ पर धार्मिक आस्था का आधार है जनजातियों में। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा, इसको बोंगा पढ़िएगा, ठीक है, बोंगा यहाँ पर इज राइट आंसर होगा। जनजातियों में धार्मिक आस्था का जो आधार है वो क्या है? बोंगा है। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, जनजाति में लड़की की शादी किसे जो है वो भेज आ, किसे भेज तय करते हैं? जनजाति में लड़की की शादी किसे भेज जो है वो तय किया जाता है, किसको भेजा जाता है तय करने के लिए? तो इसका सही आंसर जो है यहाँ पर आपका option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा, सुइया को भेजा जाता है। क्या किसको? सुइया को भेजा जाता है। तो जनजाति में लड़की की शादी जो है वो यहाँ पर किसे भेज कर तय करते हैं? सुइया को भेज कर तय करते हैं। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाता है। तो जो हो जो शादी तय करते हैं उनको क्या कहा जाता है? सुइया कहा जाता है। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, विवाह के पूर्व किस जनजाति में सगाई की प्रथा है? विवाह के पूर्व में किस जनजाति में सगाई की प्रथा है?
तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा बंजारा जनजाति में। तो जब हम लोग बंजारा जनजाति देखे थे वहाँ पर तो ये प्रश्न आया था और ये विवाह के पूर्व जो है यहाँ पर किस जनजाति में सगाई की जाती है, सगाई की जो प्रथा है वो बंजारा जनजाति में है। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, किस जनजाति में मृत्यु के पंद्रह दिनों बाद जो है वो कमान रस्म की जाती है? किस जनजाति में मृत्यु के पंद्रह दिन के बाद जो है यहाँ पर कमान रस्म की जाती है? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा कोरवा। कौन सी जनजाति? कोरवा जनजाति है जिसकी मृत्यु के बाद जो है यहाँ पर जिस जन, इस जनजाति में मृत्यु के बाद पंद्रह दिनों के बाद कमान रस्म की जाती है। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न की ओर चलते हैं और अगला प्रश्न है यहाँ पर, किस जनजाति में मृत्यु के बाद जग टोपा सबती रस्म करते हैं? किस जनजाति में मृत्यु के बाद यहाँ पर जो है वो जग टोपा सबती रस्म करते हैं? तो इसका सही आंसर जो होगा यहाँ पर आपका option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा हो जनजाति में। किसमें? हो जनजाति में यहाँ पर मृत्यु के बाद जग टोपा सबती रस्म करते हैं। तो option number A is right answer यहाँ पर हो जाएगा। जो यहाँ पर जो हो जनजाति है उस इस जनजाति में यहाँ पर मृत्यु के बाद जग टोपा सबती रस्म करते हैं। चलिए, तो ये थी यहाँ पर आज की झारखंड जीके में यहाँ पर जो है वो पारंपरिक संस्कार और जो यहाँ पर झारखंड के संस्कार एवं परंपरा है उसे संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। और उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो जो है पसंद आई होगी, जरूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं दोस्तों अभी तक तो सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अधिक से अधिक आप लोग शेयर कर दिया करिए ताकि अधिक से लोग जो है यहाँ पर जुड़ सकें।